नमस्कार है wonderful morning to all my lovely viewers. बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने morning live show Bihar Bihan में। और आज की सुबह आपके साथ मैं, यानी आज के सुबह आपके साथ है प्रेरणा। नए दिन की शुरुआत, नई ऊर्जा, नई उत्साह और बहुत सारी नई बातों के साथ। जी हाँ, नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और हमने आगाज़ किया अपने कार्यक्रम का। और आप बखूबी जानते हैं कि हर रोज़ हर सुबह जब अपने कार्यक्रम का आगाज़ करते हैं, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, तो हम आपके साथ साझा करते हैं कुछ अनमोल वचन। ये अनमोल वचन निस्संदेह आपकी ज़िंदगी में एक बड़ा बदलाव लाने में कारगर सिद्ध होते हैं। तो आज हम आपके साथ साझा कर रहे हैं बापू के यानी कि महात्मा गांधी के कहे गए अनमोल वचन, अनमोल कथन। आइए नजर डालते हैं।
महात्मा गांधी ने कहा था, शक्ति शारीरिक क्षमता से नहीं आती है, यह एक अदम्य इच्छा शक्ति से आती है।
हमारे कार्यक्रम का सबसे ख़ास और सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव होता है जब हम आपकी मुलाकात कराते हैं अपने आज के विशेष अतिथि से। तो आज हमने आमंत्रित किया अपने कार्यक्रम में ऐसे ही एक विशिष्ट अतिथि को जिनसे हमारी बातचीत होगी। आपका परिचय कराते हैं उनसे। आप एक युवा कवि हैं, आप राष्ट्रीय स्तर पर हिंदी की सेवा कर रहे हैं और अपने निरंतर प्रयास से हिंदी का गौरव, हिंदी का मान निरंतर बढ़ा रहे हैं। आप एक कवि होने के साथ साथ आप आपके अपने कार्यकाल है, आप अन्य पदों पर भी आप अपना कार्यभार संभाल रहे हैं। आज हमारे साथ कार्यक्रम में श्री संजीव मुकेश जी हैं। संजीव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन हमारे कार्यक्रम बिहार बिहान में।
बहुत बहुत आभार और बिहार बिहान और दूरदर्शन बिहार के तमाम श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन।
संजीव जी, आप एक युवा कवि हैं, कविता कोश में आप संपादक भी हैं, आपकी अपनी भी कार्यभार, अपनी भी जिम्मेदारी और जवाबदेही है। अ, सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि आप बिहार से ताल्लुक़ रखते हैं और बिहार का गौरव आप राष्ट्रीय स्तर पर आप बढ़ा रहे हैं। ख़ास तौर से मैं मगही की बात करूँ तो हमारा बिहार एक ऐसा राज्य है जहाँ पे इतनी सारी भाषाएँ, इतनी सारी बोली हैं। मगही के साथ साथ आप हिंदी का भी गौरव और मान बढ़ा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
गौरव मैं क्या बढ़ाऊंगा, बिहार से होना अपने आप में गौरवान्वित करने वाला होता है और हम बिहार से हैं, यह हमारे लिए ईश्वर का विशेष धन्यवाद कि हम बिहार और बिहार में भी नालंदा में मैं जन्म लिया, इसके लिए भी ईश्वर का विशेष धन्यवाद करता हूँ मैं यहाँ से। और चूँकि हम बिहार के लोग हैं और बिहार के लोग कहीं भी होते हैं तो वो अपनी मेहनत, अपनी श्रम शक्ति और अपने तीक्ष्णता के लिए जाने जाते हैं। तो चूँकि एज अ कवि मैं अपने आप को भी कवि तो नहीं कहता, लेकिन एज अ विद्यार्थी मैं कविता का मैं कुछ पंक्तियाँ
हम्म हम्म।
देना चाहता हूँ अपने श्रोताओं को।
बिल्कुल, स्वागत है।
यहीं से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ, क्योंकि बिहार बिहान का ये खूबसूरत सा सेट है और लोग जुड़े हैं बिहार बिहान में, तो मैं अपनी चंद पंक्तियाँ देता हूँ पहले यहाँ कि जिसका श्रम शक्ति है अनंत, क्या है बिहार, जिसका श्रम शक्ति है अनंत, है शौर्य जहां हर दिग दिगंत, मेधा जाने सारा बिहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार। कुछ पंक्तियां और।
स्वागत है।
है ज्ञान के धरा नालंदाई, उर्वरा मगहिया माटी है।
हम्म
है ज्ञान के धरा नालंदाई, उर्वरा मगहिया माटी है। भगवान महावीर बुद्ध जहाँ खेललन दुनिया ले थाती है। बड़गांव पवित्र सूर्य पीठ, सतदरबा गरम जल धारा है।
हम्म
ई मगध क्षेत्र दुनिया भर ले शांति के बनल किनारा है। पान मगहिया का कोलत, पान मगहिया का कोलत, मन में लाता शीतल फुहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार, हम हैं बिहार।
क्या बात है, इतनी ऊर्जावान पंक्तियां आपने सुबह सुबह बिहार के लिए कही। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर गीत और इसके लिए आपको बहुत ही प्रशंसा भी मिली है।
धन्यवाद, धन्यवाद, शुक्रिया।
कुछ ही महीनों पहले आपका ये गीत लॉन्च भी हुआ है, चलो प्रेरित करें बिहार, और इसको लेकर के लोगों का बहुत प्यार, भरपूर प्यार और प्रशंसा मिली है आपको।
हाँ जी जी जी, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको बहुत बहुत बधाई इसके लिए। अ, संजीव जी, आप चूँकि बिहार में नालंदा से आपका ताल्लुक है, जन्म आपका यहाँ हुआ, लेकिन काम काज के सिलसिले में आपको अपनी मिट्टी को छोड़कर बाहर रहना पड़ता है। आप दिल्ली में रहते हैं, बीते कुछ वर्षों से रह रहे हैं।
जी जी।
अभी बिहार आने का कोई विशेष प्रयोजन रहा, कुछ बताना चाहेंगे?
आ, बिहार आने के लिए तो प्रयोजन यदि कभी मिल जाए तो ये हमारे लिए बड़ा मतलब उत्साह और बड़ा सुकून और बड़ा सुखद होता है।
जी जी।
आ, कल एक विशेष कार्यक्रम प्रेमनाथ खन्ना साहित्य सम्मान और नाट्य उत्सव में मैं आमंत्रित था, वहाँ आना हुआ। और जब कभी भी बिहार आता हूँ, जब कभी भी इस मिट्टी पे आता हूँ, तो बिहार बिहान और दूरदर्शन बिहार का विशेष स्नेह और विशेष आशीर्वाद मिलता है और आपके स्नेह से मैं भींग कर ही जाता हूँ यहाँ से।
जी, और कल के प्रयोजन में भी आपका जो कल का उत्सव था, आपका एक गीत लॉन्च हुआ, कुछ बताना चाहेंगे इसके बारे में?
एक्चुअली गीत से जुड़ाव मेरा रहा है और विगत एक वर्षों में कई गीतों को लिखने के लिए ईश्वर ने मुझे प्रेरित किया, आशीष दिया।
हम्म, हम्म।
बिहार, जैसा आपने अभी कहा कि बिहार प्रेरणा गीत जो बिहार के युवाओं में अभी का, काफ़ी चर्चित भी है और कई सारे सोशल मीडिया और अन्य माध्यमों में ये उपलब्ध भी है।
संचार बिल्कुल भर रहा है।
अलग-अलग वीडियोज़ के साथ अलग-अलग लोगों ने उसको अपनी वीडियो के साथ उसको रखा है। कल भी आना हुआ तो एक संस्थान के लिए मैंने गीत लिखा, सामयिक प्रवेश, अच्छा लगा और लोगों ने कल बहुत सराहा उसको।
जी, कुछ उसकी पंक्तियाँ आप हमारे सामने अभी सुनाना चाहेंगे या फिर अभी ये सीक्रेट है, अभी आप इसे लॉन्च?
नहीं नहीं, कल वो लॉन्च हो गया है।
जी।
आप कहें तो मैं कुछ पंक्तियाँ मैं यहाँ से सुनाता हूँ।
जी, जी, जी। जी।
कर्म को हमने पूजा माना, कर्म को हमने पूजा माना, सेवा को उपदेश हम हैं, सामायिक परिवेश हम हैं, सामायिक परिवेश।
जी, जी, जी।
बाकी तो यूट्यूब पे अवेलेबल है।
अ, जी, जी। अ, संजीव जी, आप हिंदी की सेवा कर रहे हैं, आप हिंदी सेवी हैं और अंतर आप राष्ट्रीय स्तर पर इसकी ख्याति जो है आप बिखेर रहे हैं और आपको भी ख्याति मिल रही है। कितना सुखद अनुभव होता है एक कवि के लिए या किसी भी व्यक्ति के लिए जब अपनी मातृभाषा जो है आप उसकी, ख़ास तौर से अगर बात करें जो हमारी भाषा बिहार, हमारा जो देश, ये जो क्षेत्र है, इसमें कई सारी क्षेत्रीय भाषाएं हैं, मैथिली, मगही, बज्जिका, अंगिका, हर भाषा की अपनी अलग मिठास है और मगही से आपका विशेष जुड़ाव है, आपका विशेष लगाव है। ये अनुभव आपके लिए कैसा है, क्या बताना चाहेंगे जब आप राष्ट्रीय स्तर पर जाते हैं और आप मगही की जो छटा है वो बिखेरते हैं, कितना प्यार मिलता है, कितना प्रेम मिलता है?
आ, ये बहुत सुखद, जब मैं आ, मैंने जब मंचों पे काव्य पाठ की शुरुआत करी मैंने, तो जब बिहार और मगही की बात होती तो शुरुआत में कई लोगों ने मुझे इसमें कहा कि आपको मगही से बचना चाहिए, लेकिन हर व्यक्ति में अपना होता है ना कि आप सुने सबकी लेकिन करें अपने दिल की, अपने मन की। तो प्रयास रहा कि मगही की बात करूं और अभी जैसा आपको भी पता है कि आ, मेरे हिंदी के गीतों में भी मगही के बहुत शब्द होते हैं और श्रोताओं का, दर्शकों का बहुत स्नेह प्यार मिलता है और मुझे सुखद, मुझे ये गौरव होता है कि अब मेरी पहचान के साथ, मतलब जहाँ मैं हूँ यदि वहाँ मगही की बात होती है, इससे बेहतर और मैं अपने लिए कुछ नहीं मानता हूँ। इससे सुखद मैं सोचता भी हूँ कि मैं जीवन के अंतिम अंतिम पड़ाव तक जब भी मैं रहूँ तो मगही मेरे साथ हमेशा जुड़ी रहे, क्योंकि ये माँ की भाषा है और माँ से कभी हम अलग हों ये इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती।
हम्म।
संजीव जी, आप मिट्टी से जुड़ी बातों को लोगों तक लाना चाहते हैं, जो ज़मीन से जुड़ी हुई बातें हैं, जिससे आप अपना जुड़ाव महसूस करें, क्योंकि आप भी बिहार से हैं और हमारे बिहार में जो भावनाएँ हैं इतनी ज़्यादा हमारी भावनाएँ एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं और हम हैं भी बहुत भावुक मिजाज के होते हैं, हम बिहारी कहते हैं। तो आप ऐसी बातों को रखते हैं अपनी रचनाओं में, अपने सृजन जो भी आप सृजन करते हैं। आपका एक गीत बहुत ज़्यादा लोगों के दिलों तक पहुंचा, गाँव का लड़का, और बहुत प्यार, भरपूर प्यार मिला।
अरे
सोशल मीडिया पर भी लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, ख़ास तौर से युवाओं में इसका बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा युवाओं ने इसका डिमांड किया और पसंद किया है। कुछ उसकी पंक्तियाँ मैं चाहूँगी, कुछ क्या वो पूरा गीत ही अगर आप हमारे सामने सुनाएं तो बहुत अच्छी बात होगी।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर। एक्चुअली मैंने प्रयास क्या किया है कि हम सब लोग गांव से जुड़े लोग हैं, मतलब हम अपनी कल्पना बिना गांव के कर ही नहीं सकते। और मैं हमेशा से अपने मित्रों को, अपने छोटे भाइयों को मैं कहता हूँ कि आपकी जड़ें जितनी मजबूत होंगी, आपका पेड़ उतना ज़्यादा फलदार होगा। तो हमारी जड़ें गांव से जुड़ी हैं, हम गांव से जुड़े रहें और उसको सिंचित करते रहें, निसंदेह हम अपनी भावनाओं को और ज़्यादा विस्तार दे पाएंगे। गांव का लड़का जहां भी पढ़ता हूं, लोगों को लगता है कि मैं उनकी बात कर रहा हूं। और ये मैंने एक मुक्तक का सीरीज़ लिखा है, मैं कुछ पंक्तियां यहाँ रखने का प्रयास करता हूँ, <clears throat> आपको भी अच्छा लगेगा। कि कदम दर झिटकियाँ चुनता रहा है गांव का लड़का। ये शब्द आपको गांव के शब्द मिलेंगे इसमें कि कदम दर झिटकियाँ चुनता रहा है गांव का लड़का, हमेशा अपने ही जिद पर अड़ा है गांव का लड़का, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरा अंबर, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरा अंबर, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गांव का लड़का, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गांव का लड़का।
हम्म हम्म।
इसी की सीरीज में आ, चार पंक्तियां और <clears throat> कि अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का।
आह, कितना सुंदर, बहुत सुंदर,
गांव की खूबसूरती हमारे अलंग आरी, हमारा खेत, पेड़ पौधे हैं। मैंने कुछ पंक्तियां वहां से उठाने का प्रयास किया है कि अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का, शहर के चौक ऊंचे मंजिलों सा गांव का लड़का, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, वो दिल से है अभी भी मंडियों सा गांव का लड़का, वो दिल से है अभी भी मंडियों सा गांव का लड़का।
क्या बात।
बहुत ही सुंदर गीत, बहुत ही सुंदर और प्रेरक भी और बहुत ही सुंदर गीत।
बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs>
मुझे आ, मैं समझ पा रही हूँ कि आखिर लोगों का इतना प्यार आपको क्यों मिला।
शुक्रिया शुक्रिया।
आपने इतने सुंदर से भाव को पिरोया है। संजीव जी आ, आ, कहते हैं कि गांव और शहर के बीच की जो का जो एक कह सकते हैं द्वंद्व भी है, एक उसकी अपनी मिठास भी है। आप दोनों को आप में आपने सामंजस्य बिठाने की कोशिश की है। हिंदी को भी आप लेकर चल रहे हैं और इतना प्यार पा रहे हैं और आपको प्रशंसा भी मिल रही है। साथ साथ आपने गांव को भी संजोने की कोशिश की है।
अरे।
तो ये जो सामंजस्य है इसे बिठा पाना आपके लिए कितना चुनौतीपूर्ण है या फिर कितना सहज है?
आ, मैं इसे कहूँ कि ये हमारे लिए चुनौतीपूर्ण मतलब क्षणिक भी नहीं मतलब थोड़ा सा भी नहीं है शून्य मात्र भी नहीं है। क्योंकि यदि हम अपने आप को सहज रखें यानी हम जो हैं वही दिखें वही सोचें तो मेरे ख्याल से उसमें कहीं कोई परेशानी नहीं होती। हम हमेशा से चूँकि गांव के लोग हैं गांव से जुड़े हैं गांव हमारे अंदर रग रग में गांव हमारे अंदर बसा है तो मैं कभी भी इसमें बनावटीपना ना महसूस करता हूँ। और अब आप देखेंगे हमारे शब्दों में भी कहीं से आपको ये चीज़ें नहीं लगेगी कि हमने ज़बरदस्ती उस शब्द को रखने का प्रयास किया है। तो जो मैं हूँ वो जीने का प्रयास करता हूँ और जो हम जिएंगे शब्दों में वही चीज़ें आएंगी।
संजीव जी, आपका पुनः स्वागत कार्यक्रम में।
बहुत बहुत आभार, पुनः अभिनंदन।
हमने आपसे कुछ आपके गीत, आपकी रचनाएं सुनी। संजीव जी, आप युवाओं को केंद्रित करके आप बहुत कुछ रच रहे हैं, गढ़ रहे हैं, हैं आप सृजन कर रहे हैं। हम अभी अमृत महोत्सव मना रहे हैं, देश भर में इसकी धूम है और हमारे जो बहुत सारे युवा हैं जिन्होंने अपने देश का नाम बुलंद किया है, देश का परचम बुलंद किया है, आपने इस उनके लिए भी बहुत खूबसूरत से कुछ पिरोया है। आप हमारे साथ क्या साझा करना चाहेंगे?
हाँ ज़रूर। ये हमारा सौभाग्य है कि हम अभी अमृतकाल में जी रहे हैं।
हम्म।
इससे ज़्यादा गौरव और क्या हो सकता है कि जब भारत अमृत महोत्सव मना रहा हो और उस अमृत महोत्सव में कुछ शब्द हम भी माँ के चरणों में रखें।
हम्म।
आ, मैंने एक गीत लिखने का प्रयास किया है क्योंकि हम सारे लोग गांव से जुड़े होते हैं और आप परिकल्पना या कल्पना करके देखिए कि जब देश के हर गांव, हर घर, हर शहर के हर ऊंचे मकान में यदि तिरंगा लहराता होगा तो मस्ती कैसे आती होगी। तो मैं गांव की गलियों से लेकर के शहर के बीच लाने का प्रयास करूंगा कि गांव के लोग कैसे मनाते हैं इस माँ भारती के पर्व को। मैं वहीं से शुरू करता हूं कि अगड़म बगड़म घोड़ा काठी, कैसे गांव के लोग, कैसे गांव के लोग मस्ती में जीते हैं जब माँ भारती का पर्व होता है, तो कैसे हर एक घर के हर एक बच्चा गलियों में कैसे दौड़ता है तिरंगा लेके। मैंने कुछ वही लिखने का प्रयास किया है कि अगड़म बगड़म घोड़ा काठी, बनना है बाबा की लाठी,
स्वागत है। हाँ।
अगड़म बगड़म घोड़ा काठी, बनना है बाबा की लाठी, गिल्ली डंडा धूम धड़ाका, मस्त है काकी जुम्मन काका। अगड़म बगड़म घोड़ा काटी, बनना है बाबा का लाठी, गिल्ली डंडा धूम धड़ाका, मस्त है काकी जुम्मन काका। हिमगिर के चोटी पर झंडा हम फहराएँगे, जय हो जय हो जय हो जय हो भारत माँ का पर्व मनाएँगे, नाचेंगे गाएँगे आज़ादी का जश्न मनाएँगे। अगड़म बगड़म घोड़ा काटी।
बहुत सुंदर।
बंद रखता हूँ।
स्वागत है।
कि पुनिया चानू नीरज भैया, कैसे हमारे बेटों, हमारे भाइयों, हमारी बहनों ने कैसे माँ भारती का भाल ऊँचा किया है।
हम्म।
मैं पंक्तियाँ रखने का प्रयास करता हूँ कि पुनिया चानू नीरज भैया, जीती सिंधु गाए मैया।
क्या बात।
पुनिया चानू नीरज भैया, जीती सिंधु गाए मैया। हॉकी ने जब दाबा ठोका, बेटियों को कब किसने रोका। मीराबाई रवि का गौरव गाना गाएँगे, जय हो जय हो जय हो भारत माँ का पर्व मनाएँगे, नाचेंगे झूमेंगे आज़ादी का जश्न मनाएँगे। अगड़म बगड़म घोड़ा काटी, अगड़म बगड़म घोड़ा काठी, बनना है बाबा की लाठी। बंद रखता हूं। विजयी है विश्व तिरंगा प्यारा, जो हमारे लिए गौरव है, जो हमारे सर का ताज है।
हम्म
मैं पंक्तियां रखता हूं अपने तिरंगा के सम्मान में कि विजयी है विश्व तिरंगा प्यारा, तीन रंग है सबसे न्यारा। एक भारतीय के लिए इस तीन रंग से महत्वपूर्ण और कोई रंग नहीं होना चाहिए, ना कोई होता है। मैं पंक्तियां निवेदित करता हूं कि विजयी है विश्व तिरंगा प्यारा, तीन रंग है सबसे न्यारा, आए जनगण मन मिल गाएं, हम सब भारत पर्व मनाएं। रानी लक्ष्मी भगत सुभाष की गाथा गाएंगे, जय हो जय हो जय हो भारत माँ का पर्व मनाएंगे, गाएंगे झूमेंगे आज़ादी का जश्न मनाएंगे।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
अगड़म बगड़म घोड़ा काठी, बनना है बाबा की लाठी, गिल्ली डंडा धूम धड़ाका, मस्त है काकी चुम्मन काका।
हिमगिरी के चोटी पर झंडा हम फहराएँगे, जय हो जय हो जय हो भारत माँ का पर्व मनाएँगे, झूमेंगे गाएँगे आज़ादी का जश्न मनाएँगे, अगड़म बगड़म घोड़ा काटी।
जश्न मनाएँगे।
बहुत बहुत शुक्रिया,
बहुत बहुत सुंदर गीत, आपको इसके लिए, सुंदर गीत के लिए आपको बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद,
इतनी सारी बातों का समावेश है इस गीत में, आपके शब्दों में, इन पंक्तियों में, बहुत सुंदर से बहुत सुंदर भाव आपने पिरोए हैं। अ, संजीव जी, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
संजीव जी, अ, श्रावण मास है, कहते हैं हिंदू धर्म में इस मास के, इस महीने की बहुत अधिक मान्यता है, सबसे पावन महीना माना जाता है हमारे धर्म के अनुसार, अनुसार हिंदू धर्म के अनुसार। और इसी अ, महीने में हमारी ये इच्छा होती है या हर व्यक्ति की अ, इच्छा होती है कि प्रकृति उस पर कुछ शीतलता बरसाए। हम बरसात की कामना करते हैं, बारिश की कामना करते हैं, किसान हो, किसान भाई हो या आम मनुष्य हो, हर किसी की इच्छा होती है। लेकिन अभी अ, क्या कह सकते हैं, दुर्भाग्यवश हमारे बिहार में बहुत सारे राज्यों में सुखाड़ घोषित किया गया है और हम बारिश की आस में हम अब हमारी आंखें टकटकी लगाए बैठी हैं। तो एक कवि जो होता है अपने शब्दों के माध्यम से वो गुहार लगाता है, वो ईश्वर से प्रार्थना करता है। एक कवि है और आज ये सुबह का ये मंच है, तो हमारे ये आपसे अनुरोध, हमारा ये आपसे अनुरोध कि इस मंच से अगर हम अनुरोध लगाएं, प्रकृति से ये गुहार लगाएं कि बारिश हो और भगवान हम पे कुछ शीतलता के बूंद बरसाएं महादेव, कुछ सुनाना चाहेंगे?
ज़रूर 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 ज़रूर। पहले तो तमाम श्रोताओं को इस पावन महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई भी। आ, लेकिन आपने जैसा कहा कि सावन में बारिश की बूंदें मन को बहुत सुकून देती है और मैं कहूँ कि हमारे भावनाओं को भी भिगोती है, जो हमारे जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है भावनाएं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस वर्ष बारिश कम हुई, तो हम तो शहर के लोग, जब हम शहर में रहते हैं लोग, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा ये मायने नहीं रखता। लेकिन जब गांव के लोग, जब बारिश नहीं होती है तो उनको पूरे अगले कई वर्षों की चिंता हो जाती है। तो एक किसान कैसे बारिश और बादल से कैसे गुहार लगा रहा है, मैंने लिखने का प्रयास किया है और उनकी पीड़ा गाने का प्रयास किया। क्योंकि एक कवि तो जब तक जनता की पीड़ा हम नहीं गाएं तो मुझे ऐसा लगता है कि हम अपना काम सही से नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
तो मैं पंक्तियाँ रखता हूँ, चूँकि आपने कहा और मेरे मन की बात आपने बोला है, तो मैं शुरू करता हूँ <clears throat> कि कैसे एक किसान बादल से गुहार लगा रहा है।
हम्म।
आ, मैं मगही में पंक्तियाँ रखता हूँ चूँकि ज़्यादा अच्छा लगेगा ये।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, स्वागत है।
कि रे बदरा तू अइहा तनी झूम के, रे बदरा तू अइहा तनी झूम के, घुम घुम मेघ लइहा पटना रंगून से, रे बदरा तू अइहा तनी झूम के, रे बदरा तू अइहा तनी झूम के। क्या परेशानी है वो मैं रखने का प्रयास कर रहा हूँ।
कि पर साल बाऊ के बड़ गोहल आशा, पर साल बाऊ के बड़ गोहल आशा, माई संग बैठ के देलूं हल दिलाशा, बसमतिया मोरी बुन चढ़ैलूं बतासा, दू चार दिन बरस के दिखैले आकाशा, कि मंगरुआ के फीस, कि मंगरुआ के फीस मांग लैनू चुन चुन से, रे बदरा तू हतनी झूम के, रे बदरा तू हतनी झूम के, घुम घुम मेघ लैहा पटना रंगून से, रे बदरा तू हतनी झूम के। और क्या परेशानी है कि इनर देव से कहीं हाँ जाके धरा के हालात, कि इनर देव से कहीं हाँ जाके धरा के हालात, बैठ के तो कर अइहा थोड़ गलबात, तोहरे पे जीव जंतु धरती के आस, ठठा के बरस के बुझा दे पियास, भर दी है पैन खता, भर दी है पैन खता चुग दी चुन चुन के, रे बदरा तू वही हतनी झूम के, रे बदरा तू वही हतनी झूम के, घुम घुम में लैहा पटना रंगून से, रे बदरा तू वही हतनी झूम के। और क्या परेशानी है एक किसान की, मैंने रखने का प्रयास किया है कि मंझली के आगल गौना के नियार, क्योंकि बारिश नहीं होने से सिर्फ एक चीज़ नहीं, पूरा उनका गुणागणित खराब हो जाता है।
हम्म हम्म।
कि मंझली के आगल गौना के नयार, छोटकी बियाह जुकुर हो गेल तैयार।
क्या बात है, सुंदर।
कि मंझली के आगल गौना के नयार, छोटकी बियाह जुकुर हो गेल तैयार, ट्यूशन ले मंगरुआ के भेजलूं बिहार, सूद मांगे आगल वह मानिक सोनार। क्या परिदृश्य होता है किसान के लिए कि कैसे वो अपना जीवन जीता है कि ट्यूशन ले मंगरुआ के भेजलूं बिहार, सूद मांगे आगल हे मानिक सोनार, पीठ पेट एक, कि पीठ पेट एक सर के डोरी पतलून के, रे बदरा तो वही हतनी झूम के, रे बदरा तो वही हतनी झूम के, घुम घुम मेघ लैहा पटना रंगून से, रे बदरा तो वही हतनी झूम के। अंतिम बंद कि कहीं तो धधा है, कहीं तो धधा है, कहीं चना बिदोर, बरस के फुहार कर दे मन के विभोर। कहीं तो धधा है, कहीं चना बिदोर, बरस के फुहार कर दे मन के विभोर। पर साल तेरुस भी ढर कई ले लोर, कुछ कुछ अनहरिया कर दे मन में इंजोर। हरे रामा करैलूं, क्योंकि गांव में जब बारिश नहीं होती है तो हरे रामा यानी एक पूजा, एक विशेष प्रकार का पूजा आ, मतलब ऐसा माना जाता है कि उसके बाद इंद्रदेव खुश होंगे।
जी। लोक कीर्तन करते हैं जी।
तो मैंने लिखने का प्रयास किया है कि हरे रामा करेलूं साथ मिलके टुन टुन से, रे बदरा तू अइन्ह तनी झूम के, रे बदरा तू अइह तनी झूम के, घुम घुम मेघ लइह पटना रंगून से, रे बदरा तू अइह तनी झूम के, रे बदरा तू अइह तनी झूम के।
बहुत सुंदर गीत अभी आपने सुनाया, प्रेरक गीत सुनाया और गांव का लड़का सुनाया। सारे अगर हम बात करते हैं, जब कविता की बात करते हैं, कविताई हो रही है और अगर श्रृंगार की बात हम ना करें तो बहुत अधूरापन सा एक एहसास होता है। आ, हमारे सामने आज कवि हैं तो आपसे तो ये ज़रूर मैं ये करूँगी गुजारिश कि आप एक श्रृंगार अगर हमारे दर्शकों के लिए अगर प्रस्तुत करें तो बहुत अच्छा होगा।
ज़रूर ज़रूर। और आपने चूँकि जो बताया कि प्रेम जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और हर व्यक्ति प्रेम में होता है, तो मेरा प्रयास है कि एक गीत फिर वही माटी की खुशबू के साथ हिंदी का गीत मैं पढ़ूंगा, लेकिन उसमें आपको खुशबू गांव की मिलेगी।
महत्वपूर्ण है जी। हम्म। हम्म।
तो मैं मैंने प्रयास किया है कि प्रेम शादी के बाद भी, शादी से पहले भी हो सकता है।
हम्म।
तो मैंने एक गीत लिखा है, <clears throat> मैं पढ़ता हूँ। ऐसे अक्सर मैं प्रेम थोड़ा कम पढ़ता हूँ, बाकी चीज़ें मैं ज़्यादा पढ़ता हूँ, आपको पता भी है, लेकिन ये पढ़ता हूँ चूँकि ये मतलब आपका आदेश है ये, तो मैं शुरू करता हूँ।
हम्म। हम्म।
<clears throat> कि गोरी तोरी अखिया, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, घूंघट में मुखड़ा दिल हार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, सोनी सूरतिया पे बार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया।
स्वागत है। आहा।
बंद रखता हूँ कि बरसों से शुष्क पड़े सूने से जीवन को प्रेम के फुहार से भिंगाती हो, बरसों से शुष्क पड़े सूने से जीवन को प्रेम के फुहार से भिंगाती हो।
स्वागत है।
जब भी सताबे दोपहरी की धूप प्रिय, ठंडी बयार लेके आती हो। कि जब भी सताबे दोपहरी की धूप प्रिय, ठंडी बयार लेके आती हो। अंगना में आई, अंगना में आई, बहार लिए हाय हाय, अंगना में आई, बहार लिए हाय हाय, सोनी सूरतिया बेबार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, घूंघट में मुखड़ा दिल हार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया।
आहा, क्या बात है, बहुत सुंदर,
बंद रखता हूँ कि शादी विवाह संस्कार सकल जीवन का, जन्मों जन्म का ये नाता है।
स्वागत। हम्म,
शादी विवाह संस्कार सकल जीवन का, जन्मों जन्म का ये नाता है। टूटे न टूटेगा नेह का ये तार प्रिय, बांधते हैं स्वयं ही विधाता है। टूटे न टूटेगा नेह का ये तार प्रिय, बांधते हैं स्वयं ही विधाता है। गोरी तोरी बिंदिया, गोरी तोरी बिंदिया सितार लिए हाय हाय, गोरी तोरी बिंदिया सितार लिए हाय हाय, चंदा समुखड़ा पे हार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, घूंघट में मुखड़ा दिल हार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया। अंतिम बंद कि चंदा चकोर जैसे मन भावन भोर जैसे, जीवन में ठौर प्रेम पाती हो।
स्वागत।
कि चंदा चकोर जैसे मन भावन भोर जैसे, जीवन में ठौर प्रेम पाती हो। अंगना की तुलसी जैसे पूजा में प्राण प्रिय, दीपक के संग जैसे बाती हो। क्या होता है रिश्ता कि अंगना की तुलसी जैसे पूजा में प्राण प्रिय, दीपक के संग जैसे बाती हो। और आपकी बात कि गजलों में जैसे, कि गजलों में जैसे अशआर लिए हाय हाय, गजलों में जैसे अशआर लिए हाय हाय, सोनी सूरतिया बेबार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया कटार लिए हाय हाय, सोनी सूरतिया पे बार गए हाय हाय, गोरी तोरी अखिया।
आहा, क्या सुंदर,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर और बहुत ही प्यारा गीत, प्यारा गीत। अ, कहते हैं कि ये जो श्रावण का महीना है, हम उम्मीद करते हैं बारिश हो और इसमें बहुत सारी भावनाएँ उमड़ती हैं लोगों के मन में और ऐसे समय में आपने इतना सुंदर सा गीत प्रस्तुत किया।
जी। शुक्रिया, शुक्रिया।
बहुत-बहुत आपका धन्यवाद, आभार संजीव जी। अ, संजीव जी, जब हम बात करते हैं कविताई की, कविता की, तो एक कवि के लिए अ, कहते हैं जैसे आम लोगों की आपने कहा कि अगर हम लोगों की पीड़ा, लोगों की बात लोगों तक ना पहुंचा पाए, तो आपकी कविताई का, आपकी सृजनशीलता का फिर कोई मतलब नहीं रह जाता।
मतलब नहीं
तो बहुत सारी भावनाओं का समावेश होता है, एक बहुत सारा द्वंद्व चल रहा होता है कवि के भीतर। आपकी खुद की भी अपनी पारिवारिक ज़िम्मेदारियाँ हैं, आपका अपना खुद का काम है और इसके इतर आप अ, लिखते हैं, आप सृजन कर रहे हैं, कैसे वक़्त निकालते हैं, कैसे सब कुछ आप कर पाते हैं? या फिर कैसे आपके मन में कोई भावना उमड़ती है और फिर आप वो कविता का या गीत का शक्ल ले लेती है?
रहा। एक रचनाकार जब अपने आसपास जो घटनाएँ या जो चीज़ें वो देखता है तो वही चीज़ें भावना के रूप में आपके अंदर जब हिलोड़े मारती हैं तो फिर वो शब्दों का रूप ले लेती हैं और उस शब्द को आप जब शब्दों की श्रृंखला बनती है उसको आप कविता कह लें, गीत कह लें, गज़ल कह लें, अशरार जो भी कह लें, तो वो चीज़ें तो एक कवि, जब आप कवि होते हैं तो आप व्यक्ति नहीं रह जाते, आप जनता की बात करते हैं, आप जन जन की बात करते हैं। और ये महत्वपूर्ण होता है कि एक कवि अपनी बात से ज़्यादा लोगों की बात करे, तभी वो मुझे लगता है कि वो सार्थकता उसके कवि कहलाने में है या कवि होने में है या उसकी कविता की सार्थकता तभी है जब आप पीड़ा, लोगों की पीड़ा या लोगों की बातें वहाँ तक पहुँचाने का प्रयास करें जहाँ तक उनकी दबी हुई आवाज़ नहीं पहुँच पाती है। आज हमारे पास ये सौभाग्य है कि हम इस समृद्ध मंच से हैं और अपनी बात जब हम कह रहे हैं तो लाखों लोग इसको सुन रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो बात हम कहने का प्रयास कर रहे हैं आपके माध्यम से वो उन तक पहुंच पा रहा है और ये जनता की आवाज़ वहाँ तक पहुँचे, ये कवि का कर्म होना चाहिए, कवि का धर्म भी होना चाहिए।
हुँ। अ, मंचों का अनुभव अगर मैं जानना चाहूँ कि मंच पर जो एक अ, कहते हैं कि साहित्यिक एक जो विधा होती है लिखना और प्रकाशित होना, लेकिन मंच का अनुभव जो होता है वो एक अद्भुत अनुभव होता है, अनोखा अनुभव होता है। जब श्रोताओं की तालियाँ अ, उसकी गूंज जब आपके कानों में पड़ती है, तो उस अनुभव के बारे में राष्ट्रीय स्तर पर आपने ख्याति प्राप्त की है और देश के भिन्न-भिन्न जगहों पर, भिन्न-भिन्न मंचों पर आपने प्रस्तुति दी है। कुछ अनुभव साझा करना चाहेंगे हमारे साथ?
आ, ये अनुभव तो अद्भुत होता है जब आप कुछ शब्द लिखते हैं तो लिखने के दरमियान आपको ये पता नहीं होता कि आ, श्रोता उसे किस रूप में स्वीकार करेंगे, और जब उस रचना को आप मंचों से पढ़ते हैं और श्रोताओं की तालियां, उसके बाद उनके उनकी शुभकामनाएँ जब आप तक पहुँचती हैं विभिन्न माध्यमों से तो एक बड़ा सुकून हो मिलता है। और मैं हमेशा से मंचों की जब बात आप हमेशा चूँकि कवि आज कई श्रेणी में हैं तो मंचीय कवि होते हैं, साहित्यिक कवि होते हैं।
जी। जी।
और मेरा ये सौभाग्य रहा है कि आप जैसे मित्र हैं और मैं मंचों में भी सक्रिय रहता हूँ और प्रयास रहता है कि साहित्य में भी एक बूंद कम से कम मैं एक दे पाऊँ वहाँ पे।
हम्म।
तो मैं हमेशा कहता हूँ कि मंच का प्रपंच, <laughs> तो मंच के प्रपंच का खेल भी बहुत है। और मंच के प्रपंच आपको जानने होंगे, श्रोताओं तक आपको, श्रोताओं के दिल में आपको दस्तक देनी होगी, तो एक अलग कला है जो हम लोग अभी सीख रहे हैं।
जी। हम्म। जी। जी, बहुत अच्छी बात आपने कही और अ, मैं इस बात पे क्या ही बोलूँ। अगर मैं जानना चाहूँ आपसे अ, संजीव जी कि आने वाले दिनों में आप अभी क्या कुछ नया लिख रहे हैं, कुछ गीत आपके लॉन्च हुए और कुछ एक ऐसे विषय, अनछुए विषय हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो अनछुए हैं, जिन पर बातें ही कम होती है, लोग बात ही नहीं करते और उन बातों को उजागर भी नहीं किया जाता। तो आप हमेशा से आपकी कोशिश रहती है कि ऐसे विषयों का आप चुनाव करें, ऐसे विषयों को आप लोगों के समक्ष ले करके आएँ। तो अभी अब अगर मैं जानना चाहूँ वर्तमान में ऐसा कोई विषय जो आपके मन मस्तिष्क में कौंध रहा हो, जिस पर आपने लिखने की सोच बनाई हो?
अभी आपने दो सवाल किया है। एक तो कि अभी आप नया क्या कर रहे हैं और आप नया क्या सुनाने वाले हैं, जैसा मैं समझ पाया।
<laughs> जी।
तो नया मेरा प्रयास है, मैं अभी इस समृद्ध मंच से मैं बताऊं कि बिहार साहित्यिक सांस्कृतिक रूप से बहुत समृद्ध है। हम यहाँ पे पांच भाषाएं बोलियां बोली जाती हैं जो एक राज्य के लिए गौरव का विषय होता है। तो मेरा प्रयास अभी फिर से है कि बिहार के सारी भाषाएं जो पांच भाषाएं बोलियां यहाँ बोली जाती हैं, उनमें एक गीत ऐसा हो जो कि बिहार हम बता पाए कि बिहार की आ, में जो भाषाएं हैं वो पांच तरह की भाषाएं यहाँ बोली जाती हैं। मैं बता दूं, सबको पता भी है। तो मेरा एक प्रयास अभी है कि मैं एक ने एक गीत अभी लिखा है और जो अन्य भाषा के जो मेरे संपर्क के लोग हैं मैं उन तक पहुंचा रहा हूं। उनसे मैं एक बार उसका इसका मूल्यांकन करा रहा हूं कि मैं मगही तो जानता हूं, लेकिन बज्जिका, अंगिका, मैथिली और अन्य भाषाओं के लोगों से मैं संपर्क में हूं कि वो इसको एक बार चेक करेंगे और उसके बाद उस गीत को मेरा प्रयास रहेगा कि युवा चेहरे, जो बिहार के वैसे युवा चेहरे, आप जैसे लोग जिन्होंने अपनी ख्याति अर्जित करी है अपनी प्रतिभा के बदौलत, वो उनके साथ एक गीत मैं आ, उन विश्व के उन पटल तक पहुंचाने का प्रयास करूं कि हमारी विरासत जो आप पढ़ते आ रहे हैं वही नहीं है, वर्तमान भी हमारा उतना ही समृद्धिशील है। आ, ये चीज़ें मेरा एक अभी प्रयास है और आप सबों का सहयोग होगा तो आ, उसमें सफल भी हम ज़रूर होंगे। और दूसरी कहीं आपने कहा कि वैसे कौन से पहलू जिस जो पहलू थोड़ा सा कम जिस पे मतलब हम लिख पाते हैं, तो आसपास में आज आपने देखा होगा कि हम लोग न्यूक्लियर फैमिली हो गए हैं।
हम्म।
यानी कि जब परिवार की हम बात करते हैं तो परिवार में मियाँ बीवी और बच्चे की बात होती है। हम अपने पिता और माता को परिवार में आजकल शामिल नहीं करते हैं, ये ऐसी चीज़ें आ गई हैं। तो बस एक कविता मैं रखता हूँ कि जब ओल्ड एज होम में हम अपने घर के बुज़ुर्गों को रखाते हैं तो उनकी पीड़ा मैं रखने का प्रयास करता हूँ, चूँकि पीड़ा बहुत ज़रूरी है पढ़ना। तो मैं शुरू करता हूँ। ये तहत में मैं पढ़ता हूँ, चूँकि तरन्नुम में बहुत पढ़ दिया, आ, मैं जल्दी जल्दी कुछ पंक्तियाँ सुनाता हूँ।
स्वागत है, स्वागत है।
<clears throat> कि एक ओल्ड एज होम में एक पिता रह रहे हैं, उनकी उनकी क्या वेदना है कि नहीं चाहिए चंदा मामा, नहीं चाहिए चंदा मामा, अब चाह नहीं कुछ पाने की, बूढ़ी आंखें देख रही बस राह तुम्हारे आने की।
क्या बात है, बहुत सुंदर।
नहीं चाहिए चंदा मामा, अब चाह नहीं कुछ पाने की, बूढ़ी आंखें देख रही बस राह तुम्हारे आने की। शर्मा जी की बेटी आई खंडूरी का नाती, शर्मा जी की बेटी आई खंडूरी का नाती, मिश्रा जी को घी के लड्डू, मीना को मिल गई पाती, पर मुझे मिली ना आस तुम्हारी, पर पर मुझे मिली ना आस तुम्हारी, बात हुई ना आने की, बूढ़ी आंखें देख रही बस राह तुम्हारे आने बूढ़ी आंखें देख रही बस राह तुम्हारे आने।
हम्म। तुम्हारे आने की। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर पंक्तियाँ संजीव जी, और आपने एक ऐसे विषय को छुआ है जो हमें बहुत ही मार्मिक विषय है। हर माता-पिता के लिए वो दिन बहुत सुखद होता है जब उसका बच्चा बाहर से काम से या पढ़ाई से पढ़कर वो वापस घर लौटे। और बहुत सारी ऐसी आंखें हैं, बहुत सारी कितनी जोड़ी आंखें हैं जो अपने बच्चों का इंतज़ार कर रही हैं। आपने इस बात को अपनी कविता में पिरोने की कोशिश की। संजीव जी, आप कार्यक्रम में आए, आपने अपना कीमती वक्त दिया, इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।
और हमारी बातचीत हुई आज संजीव मुकेश जी से, और आपको अलविदा कहने का वक्त हो चला है, लेकिन आप बखूबी जानते हैं कि अलविदा कहने के पहले हम आपसे ये दरख्वास्त करते हैं कि आप अपने विचार, अपने सुझाव हम तक ज़रूर पहुंचाएं। आपको हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा ये आप हमें बताएं, और इसके लिए आपको नोट करना होता है हमारा पता। तो फटाफट उठाएं कागज़ और कलम, नोट करें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at Gmail dot com.